Welcome to education hub. आज हम बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न लाए हैं, जो कि class 10th के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो कि इस साल बोर्ड एग्जाम में आने वाले हैं। और ये क्वेश्चन केवल bihar bord के बच्चों के लिए नहीं, बल्कि अदर बोर्ड के बच्चों के लिए भी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि यह एन सी ई आर टी से लिया गया है। देखिए यहाँ पे है 100 मार्क्स का क्वेश्चन है, यानी कि इसमें से लेकिन हम 50 मार्क्स ही आपको पहले बताएंगे, क्योंकि वीडियो लंबा नहीं करना चाहते हैं। पहले उसका आप आंसर अपने से कमेंट बॉक्स में दें और बताएं कि क्या यह सही है, और मैं उसका आंसर भी बताऊंगा। तो आइए हम अपना क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। यानी कि क्वेश्चन देखिए यहाँ पे आप लोगों को होगा, ये सब पढ़ लीजिएगा, उसके बाद से यहाँ से क्वेश्चन स्टार्ट होगा। कह रहा है यानी कि निम्नलिखित में कौन सी सबसे संयुक्त संख्या है, यानी सबसे छोटी संयुक्त संख्या। Which of the following is the smallest composite number. इसमें से सबसे छोटी संयुक्त संख्या कौन है, आप लोग यानी कि चार ऑप्शन यहाँ पे है, आप लोग बता सकते हैं जो इसका आंसर क्या होगा। तो इसका आंसर होगा डी नंबर। क्या होगा? डी नंबर, यानी कि चार। आंसर क्या होगा? चार, क्योंकि एक दो तीन छोटी में नहीं आती है, या कि एक जो होता है नहीं होगा, और दो सम संख्या यानी छोटी संयुक्त संख्या चार होगा। क्या आंसर होगा आपका? ये चार हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर है, पाई क्या है? पाई क्या है, यानी पाई एक है। पाई क्या है आप लोग बता सकते हैं। पाई एक आप लोग पढ़े होंगे, एक अपरिमेय संख्या है। क्या है? एक अपरिमेय संख्या। उसके बाद क्वेश्चन नंबर है तीन। क्या है क्वेश्चन नंबर तीन? निम्नलिखित में कौन अपरिमेय संख्या है, यानी कि चार ऑप्शन दिया गया है और पूछा गया है कि इसमें से अपरिमेय संख्या कौन है। ए में है root three by twelve, B में है root under two by ten, C में है root under seven by seven और डी में है root two into root two. तो आप इसको अगर सॉल्व कर रहे हैं तो आप देखिएगा ये भी परिमेय संख्या है, ये भी परिमेय संख्या है, ये भी परिमेय संख्या है, केवल बी नंबर जो है वो अपरिमेय है। क्या है? अपरिमेय, क्योंकि रूट अंडर दो बटा दस को अगर तोड़ेंगे तो वन बटा पाँच आएगा, यानी वन बाई फाइव आएगा, तो वन बाई फाइव रूट के अंदर है तो वो क्या है? अपरिमेय संख्या है। क्या है? अपरिमेय संख्या है, यानी which is, which of the following is an irrational number, यानी कि इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी। अगला क्वेश्चन है छः number, one minus sine square साठ का मान क्या होगा? वन माइनस साइन स्क्वायर साठ का मान, तो इसका भी आंसर चार दिया रहेगा। एक नंबर में है एक, बी नंबर में है वो एक बटा दो, और सी नंबर में है एक बटा चार, और डी नंबर में है ज़ीरो। तो इसका आंसर आप लोग अगर देखिएगा तो इसका आंसर आ जाएगा वन बाई फोर। क्या आ जाएगा? वन बाई फोर। इसका आंसर वन बाई फोर, क्योंकि वन माइनस साइन स्क्वायर साठ को अगर तोड़ेंगे तो वन का वन रहेगा और माइनस साइन स्क्वायर साठ का मान से आप निकाल सकते हैं। इसका आंसर आएगा सी में वन बाई फोर। क्या आएगा? वन बाई फोर, क्योंकि रूट थ्री बाई टू का स्क्वायर करेंगे तो थ्री बाई फोर आएगा और four minus three by four यानी कि वन बाई फोर आंसर। अगला क्वेश्चन है सात नंबर, निम्नलिखित में किसका दशमलव प्रसार शांत है? क्या है? निम्नलिखित में किसका दशमलव प्रसार शांत है? तो आप लोग पढ़े होंगे बुक में जहाँ जिसका हर का पावर दो का पावर एन और पाँच का पावर एम का रूप में रहता है वो शांत होता है। तो इसके लिए क्या, इसके लिए आप देखिएगा तो आ जाएगा ए नंबर आंसर, यानी चालीस को अगर तोड़ेंगे तो दो का पावर टू इंटू टू यानी कि टू का पावर थ्री इंटू फाइव का पावर वन आ जाएगा, जिससे ए नंबर क्या हो जाएगा? शांत हो जाएगा। क्या हो जाएगा? शांत। अगला क्वेश्चन है आठ नंबर, निम्नलिखित में किसका दशमलव प्रसार अशांत है? इसमें चार ऑप्शन ऑप्शन है, बताइए कौन होगा। ए में है फाइव बाई एट, बी में है सिक्स बाई फिफ्टीन, सी में है nineteen by five hundred twelve and D में है thirty one by three hundred forty three. इसका आंसर आप लोग बताइए क्या होगा, यानी कि अशांत निकालना है। तो आप जो फार्मूला बताएँ उससे भी आप चेक कर सकते हैं इसका कौन आंसर होगा। तो इसका आंसर होगा डी। क्या होगा? डी, क्योंकि यह टू के पावर एन और फाइव का पावर एम का रूप नहीं है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन है, आइए, यदि 130 बराबर पंद्रह गुने आठ प्लस दस तथा मौसम एक सौ तीस पंद्रह बराबर मौसम एक्स वाई हो तो एक्स वाई क्या होगा? तो आप इसका मौसम निकालिएगा तो दस और पंद्रह के बराबर होगा, यानी आठ दस के बराबर होगा या पंद्रह आठ के बराबर होगा या एक सौ तीस आठ के बराबर होगा। तो आप इसका सॉल्व कीजिएगा तो आंसर आएगा ए नंबर। क्या आएगा? ए नंबर, क्योंकि इसका आप मौसम निकालिएगा तो फाइव आएगा और इसका भी मौसम निकालिएगा तो फाइव यानी आएगा, इसलिए आंसर हो जाएगा ए। अगला क्वेश्चन है ग्यारह नंबर, रूट अंडर एक सौ पच्चीस का परिमेयकरण गुणांक क्या होगा? यानी एक सौ परिमेय, इसका परिमेयकरण गुणांक निकालिएगा तो आप लोग 125 में का क्या होगा, तो ए में है root two, root three, B में है रूट, सी में है रूट फाइव, डी में है फाइव रूट फाइव। तो आप इसका परिमेयकरण गुणांक निकालें तो इसको लिख सकते हैं 125 को 25 गुने पाँच, तो 25 का वर्गमूल निकालिएगा तो फाइव आ जाएगा और रूट फाइव अंदर रहेगा, इसका आंसर हो जाएगा डी। क्या हो जाएगा इसका आंसर? डी। अगला क्वेश्चन होगा बारह नंबर, निम्नलिखित में कौन सा युग्म सह अभाज्य है? यानी सह अभाज्य किसे कहते हैं? जिसका मस एक आता है। तो इसमें आप निकालिएगा तो नौ और सोलह का ही मस एक आएगा, नहीं तो बाकी का सब दूसरा आएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। आंसर क्या हो जाएगा? ए।
अगला क्वेश्चन है चौदह, बहुपद एक्स माइनस वन के शून्यक है, यानी एक्स माइनस वन का शून्यक आपको ज्ञात करना है। तो आप एक्स माइनस वन का यदि शून्यक ज्ञात करेंगे तो एक्स बराबर वन आ जाएगा, यानी कि उसका आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा? वन। क्या हो जाएगा? वन। इसका आंसर हो जाएगा वन। अगला क्वेश्चन है पंद्रह, किसी द्विघात के शून्यक यदि माइनस चार एवं सात हो तो द्विघात बहुपद होगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका द्विघात बहुपद निकालने के लिए फॉर्मूला होता है x square minus alpha plus beta into x plus alpha into beta, यानी शून्यकों का योग अल्फा प्लस बीटा यानी शून्यकों का गुणनफल अल्फा इंटू बीटा। तो इसको आप अगर सॉल्व कीजिएगा तो ये थ्री आ जाएगा और सेवन फोर या फोर ट्वेंटी एट आ जाएगा, ये माइनस में ही रहेगा तो इसका आंसर हो जाएगा ये बी नंबर। क्या हो जाएगा answer? B number, x square plus three x minus अट्ठाईस। अगला क्वेश्चन है, आइए देख रहे हैं सोलह नंबर, एक द्विघात बहुपद के शून्यकों का योग तथा गुणनफल क्रमशः फाइव तथा सिक्स हैं तो द्विघात बहुपद होगा। इसमें अल्फा प्लस बीटा और फाइव दिया है और अल्फा इंटू बीटा बराबर सिक्स दिया है, तो उसका द्विघात बहुपद होता है। तो उसी फार्मूला से आप जो हम पहले बताए हैं x square minus alpha plus beta into x plus alpha into beta, तो इससे आप निकालिएगा तो माइनस फाइव एक्स और छः पच्चीस यानी अल्फा इंटू बीटा सी है तो प्लस में सिक्स आ जाएगा, यानी आंसर हो जाएगा बी। क्या हो जाएगा? बी। अगला क्वेश्चन होगा, देखिए जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस थ्री के शून्य क्या होंगे। तो आप जानते हैं अगर थ्री को बराबर के उस साइड ले जाएंगे तो थ्री बचेगा और एक्स स्क्वायर जब स्क्वायर हटता है तो रूट में प्लस माइनस में हो जाता है, तो प्लस माइनस में क्या है रूट थ्री, देखिए यहाँ पे बी नंबर में दिया गया है, यानी आंसर हो जाएगा बी। आंसर क्या हो जाएगा? बी। अगला क्वेश्चन है बीस नंबर, निम्न में कौन six x minus two y बराबर जीरो तथा ten x plus two y बराबर बत्तीस का हल होगा। तो आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये दो चर वाला समीकरण हो जाएगा। आप इसको अगर सॉल्व कीजिएगा तो इसका आंसर आ जाएगा बी, एक्स बराबर दो और वाई बराबर छः, आंसर क्या आ जाएगा बी, इसका आंसर हो गया बी। अगला क्वेश्चन होगा, समीकरण निकाय एक्स प्लस वाई बराबर थ्री और five x plus k y बराबर पंद्रह के अनगिनत हल होने के लिए के का मान क्या होगा। तो इसमें पूछा गया अनगिनत हल होने के लिए के का मान क्या होगा, यानी वन बाई एक्स बराबर वन बाई वाई हो सकता है तो अनगिनत हल होगा। तो एक्स का निकालेगा तो वन बाई फाइव आएगा, तो दूसरा का भी निकालेगा तो वन बाई फाइव यानी टू बाई टेन होगा, तभी आंसर सत्य होगा, यानी आंसर इसका हो जाएगा डी। क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन होगा तेईस नंबर, निम्नलिखित में कौन सा द्विघात समीकरण है? यानी कि ये भी क्वेश्चन बहुत अच्छा है, निम्नलिखित में कौन सा द्विघात समीकरण है? तो आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, तो इसमें क्यू है तो ये तो द्विघात होगा नहीं, इसको आप सॉल्व कीजिएगा तो इसमें आएगा स्क्वायर, और इसको आप सॉल्व कीजिएगा तो इसका स्क्वायर आएगा लेकिन कट जाएगा, तो ये होगा रैखिक हो जाएगा, और बट्टा में रहता है तो द्विघात होता नहीं, यानी आंसर कौन हो जाएगा? बी। क्या हो जाएगा आंसर? हो गया इसका बी, एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर बराबर three into x plus four. अगला क्वेश्चन होगा चौबीस, द्विघात समीकरण p x square plus q x plus r बराबर zero, p does not equal to zero के मूल क्या होंगे? यानी मूल का फॉर्मूला आप लोग सीखे होंगे, लेकिन यहाँ पे बी के जगह क्यू दिया है और ए की जगह पी और सी के जगह आर दिया है। तो आप इस फार्मूला से अगर इसको निकालिएगा तो इसका आंसर हो जाएगा, यानी बी स्क्वायर की जगह हो जाएगा minus q plus minus root under q square minus four p r बटा टू पी, यानी आंसर कितना नंबर में है? देखिए तो बी नंबर में है। कितना आंसर हो जाएगा? बी नंबर में। आंसर हो गया इसका बी। अगला क्वेश्चन है छब्बीस, समीकरण थ्री एक्स स्क्वायर माइनस अट्ठारह एक्स प्लस छः बराबर जीरो के मूलों का योग होगा, यानी मूलों का योग यानी अल्फा प्लस बीटा। तो अल्फा प्लस बीटा का फॉर्मूला होता है माइनस बी बाई ए, यानी बी का मान है माइनस अट्ठारह तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, और ए है थ्री, यानी अट्ठारह बटा तीन छः, यानी आंसर हो जाएगा डी। छः कहाँ है? डी नंबर में होगा, तो आंसर हो जाएगा डी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। द्विघात समीकरण a x square plus b x plus c बराबर zero, a does not equal to zero के मूल एक दूसरे के व्युत्क्रम होंगे यदि, जब पूछा जा रहा है कि जब उसका मूल क्या होगा, एक दूसरे के व्युत्क्रम होगा, तब क्या होगा, यानी कि इसका आएगा थ्री तो इसका आना चाहिए वन बाई थ्री, दोनों मूल। तो आप अगर इसको सॉल्व करेंगे तो सी बराबर ए अगर जहाँ रहेगा तो उसमें हो जाएगा उसका मूल व्युत्क्रम होंगे। क्या हो जाएंगे? व्युत्क्रम, सी बराबर ए। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आपको जल्दी नहीं मिलेगा। अगला क्वेश्चन है अट्ठाईस नंबर, समानांतर श्रेणी one by two one three by two two का पंद्रहवां पद क्या होगा? तो आप सिंपल है, ए बराबर वन बाई टू है, डी निकाल सकते हैं one minus one by two, तो आप इससे निकालिएगा तो वन बाई टू आएगा। अब पंद्रहवां पूछा जा रहा है तो इसका फॉर्मूला होता है ए प्लस चौदह डी, इस फार्मूला से आप निकाल सकते हैं। तो इस फार्मूला से आप अगर सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर आएगा पंद्रह बटा दो। क्या आएगा? पंद्रह बटा दो। देखिए कहाँ है, बी नंबर में है। कहाँ है? बी नंबर में। इसका आंसर हो गया पंद्रह बटा दो। अगला क्वेश्चन देखिए, यदि किसी समानांतर श्रेणी का पहला पद नौ एवं सार्व अंतर माइनस तीन हो तो इसके प्रथम बारह पदों का योगफल क्या होगा? देखिए ये भी इजी है, ए बराबर नाइन दिया गया है एवं डी बराबर माइनस थ्री, तो बारह पदों का योग यानी कि इसमें सब दिया गया है, तो एस एन का फार्मूला यानी एस इलेवन निकालना है, S twelve sorry S twelve निकालना है। तो आप इस फार्मूला से निकाल सकते हैं, twelve by two into two A plus N minus one into D, यानी ट्वेल्व की जगह लिख सकते, एन के जगह ट्वेल्व लिख सकते हैं। तो आप इसको यदि सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर आ जाएगा माइनस नब्बे। क्या आ जाएगा? माइनस नब्बे, यानी जो कि है सी नंबर में है। कितना नंबर में है? सी नंबर। अगला क्वेश्चन आइए, समानांतर श्रेणी सत्रह चौंतीस इक्यावन का कौन सा पद एक सौ सत्तर है? तो ये भी इजी क्वेश्चन है। तो ए बराबर दिया गया है सत्रह और डी निकालिएगा तब भी सत्रह आएगा, और ए एन बराबर एक सौ सत्तर दिया है, तो आप इस फार्मूला से ए एन के फार्मूला से निकाल सकते हैं। तो ए एन बराबर एक सौ सत्तर दे दिया गया है, आप इस फार्मूला से निकाल सकते हैं जो कितना होगा। तो आप इसको अगर सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर आ जाएगा ग्यारहवां पद। क्या हो जाएगा? ग्यारहवां पद। तो इसका आंसर है सी नंबर। क्या है? सी। अगला क्वेश्चन आते हैं बत्तीस नंबर पे, समानांतर श्रेणी इक्यावन अड़तालीस पैंतालीस डॉट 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 छः पदों की संख्या क्या होगी? तो छः पदों की संख्या निकालना है, तो इसमें आप सॉल्व कर सकते हैं। तो यानी आगे छः पद तक निकालना है तो थ्री पद दिया, यानी ए सिक्स निकालना है, तो आप इसको फार्मूला से निकाल सकते हैं। तो आप इसको अगर सॉल्व कीजिएगा तो देखिएगा ये चारों आंसर दिया गया है, यानी चौदह सोलह सत्रह अठारह, इसमें से कोई आंसर नहीं आएगा। क्या नहीं आएगा? कोई आंसर नहीं आएगा, इसलिए इसमें कोई आंसर नहीं आएगा। तो आप निकाल सकते हैं जो इसका आंसर क्या होगा। तो आप अगर इसको सॉल्व करेंगे तो सीधे निकाल सकते हैं इसको आंसर इक्यावन माइनस इक्यावन क्या हो जाएगा, इक्यावन और डी माइनस में होगा, इसलिए फाइव डी यानी पाँच या पंद्रह माइनस पंद्रह कीजिए, कितना रहता है यानी थर्टी सिक्स इसका आंसर आएगा। क्या आएगा? थर्टी सिक्स। तो इसमें आंसर नहीं दिया गया है तो आप लोग कोई नहीं मारिएगा। आइए अगला क्वेश्चन है चौंतीस नंबर, क्या है? समकोण त्रिभुज ए बी सी में कोण बी बराबर नब्बे डिग्री, ए बी बराबर रूट पंद्रह सेंटीमीटर, बी सी बराबर एक सेंटीमीटर तथा ए सी बराबर चार सेंटीमीटर, तो टेन ए बराबर होगा। तो इसमें पूछ रहा है टेन ए बराबर होगा, तो यानी कि इसमें अगर कोण ए क्या पूछ रहा है टेन ए, के सामने देखा जाएगा तो बी सी लंब हो जाएगा उसके लिए, और ए बी जो हो जाएगा आधार। तो टेन थीटा बराबर यानी टेन ए बराबर फार्मूला होता है, यानी कि होता है लंब बटा आधार। क्या होता है? लंब बटा आधार। उस फार्मूला से आप निकालेंगे तो क्या हो जाएगा इसका आंसर, इसका आंसर होगा वन ऊपर हो जाएगा यानी लंब, और नीचे हो जाएगा ये हो जाएगा रूट पंद्रह, यानी कि सी आंसर हो जाएगा वन बाई रूट अंडर पंद्रह। तो इसका आंसर हो गया सी नंबर। अगला क्वेश्चन आते हैं पैंतीस, यदि कॉसेक थीटा बराबर के तथा कॉस थीटा का मान क्या होगा। कॉसेक थीटा बराबर के दिया है और पूछा जा रहा है कि कॉस थीटा का मान क्या होगा, और चार ऑप्शन भी यहाँ पे दिया गया है। तो आप इसको सॉल्व कीजिएगा, आप इसको यदि सॉल्व कीजिएगा तो देखिए कॉसेक थीटा बराबर के है, तो आप इससे सीधे वन बाई साइन थीटा अगर इसको सॉल्व कर रहे हैं तो इसका आंसर आ जाएगा आपको, इसका आंसर आएगा आपको root under k square minus one by k, यानी आंसर आ गया बी। इसका आंसर क्या आ जाएगा, बी हो जाएगा आंसर, इसका आंसर हो गया इसका बी। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है यदि इसको फाई कहीं पाया जाता है और थीटा, तो फाई पे फाई बराबर फोर्टी फाइव डिग्री, तो sec phi one plus cosec phi का मान क्या होगा। तो देखिए यहाँ पे थीटा बराबर फोर्टी फाइव डिग्री देता है, दोनों में आप वैल्यू पुट कर सकते हैं। तो दोनों में अगर वैल्यू आप पुट करेंगे तो इसका आंसर आ जाएगा टू रूट टू, यानी दो रूट दो आंसर डी नंबर में है, तो आंसर हो जाएगा इसका डी। आंसर क्या हो जाएगा इसका डी। अगला क्वेश्चन है यदि रूट थ्री टेन ए बराबर माइनस थ्री बराबर जीरो तो ए का मान क्या होगा। तो आप इसको सॉल्व कीजिएगा तो इसको सीधे लिख सकते हैं टेन ए बराबर थ्री बाई रूट थ्री, तो आप इसको कटाइएगा तो वन बाई थ्री आएगा, यानी वन बाई थ्री किसका मान होता है आप लोग बताइए। तो वन बाई थ्री मान होता है टेन तीस का, यानी टेन तीस, देखिए यहाँ पर कहा है ए का मान कितना हो जाएगा तीस डिग्री, कितना हो गया तीस डिग्री। अगला क्वेश्चन है तैंतालीस नंबर, साइन तीस का मान, तो ये तो सभी बच्चे याद किए होंगे, साइन तीस का मान क्या होगा। तो आप लोग बताइए साइन तीस का मान क्या हो जाता है, तो वन बाई टू होगा, क्या होगा वन बाई टू। अगला क्वेश्चन है चौवालीस number, cosec square theta minus one बराबर क्या होता है। तो आप sine square theta plus cos square theta बराबर वन लिखते हैं, लिखते हैं sine square theta plus cos square theta बराबर वन। तो आप इस फार्मूला से निकाल सकते हैं। तो आप इसको अगर निकालिएगा तो इसका आएगा माइनस साइन स्क्वायर थीटा, क्या आएगा माइनस साइन स्क्वायर थीटा। तो अगला क्वेश्चन है one minus sec square theta गुने कॉट स्क्वायर थीटा, तो one minus sec square theta into cot square theta आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, बहुत ईजी है। तो सीधे इसको लिख सकते हैं, सी नंबर इसका आंसर आएगा माइनस वन, बता दे रहे हैं सॉल्व करके, इसका आंसर आ गया माइनस वन। अगला क्वेश्चन है sine alpha plus cot alpha का मान क्या होगा। तो साइन अल्फा यानी और कॉट अल्फा, तो साइन अल्फा का कॉट अल्फा को लिख सकते हैं कॉस, क्या लिख सकते हैं कॉस अल्फा बटा साइन अल्फा। तो साइन अल्फा इसको आप सॉल्व कीजिएगा तो इसका आंसर आ जाएगा इसका आंसर आ जाएगा कॉस अल्फ़ा, यानी आंसर हो जाएगा बी। क्या हो जाएगा? बी कॉस अल्फ़ा। अगला क्वेश्चन है फोर्टी सेवन नंबर, यदि थीटा बटा फाइव बराबर बारह डिग्री तो three into cos square theta का मान क्या होगा? तो यानी कॉस, तो इसको थीटा बराबर अगर सॉल्व कीजिएगा तो सिक्सटी डिग्री आ जाएगा, बारह पच्चीस साठ यानी सिक्सटी, यानी cosec square sixty, three into cosec square sixty का मान आपको निकालना है। तो आप इसको सॉल्व कीजिएगा तो फोर आंसर आएगा सीधे, आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है फोर्टी एट नंबर है, यदि sine x plus sine square x बराबर वन तो cos square x plus cos four x का मान क्या होगा? ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आप इसको अच्छा से समझ लीजिएगा क्योंकि यह पाँच नंबर या दो नंबर में भी आ सकता है। तो सीधे आप इसको sine square x, sine x plus sine square x बराबर वन है तो इसको cos square x plus cos four x को निकालिएगा आप, इसको तोड़ेंगे cos square x plus cos four x को, तो इसका भी आएगा sine x plus sine square x, अगर यही आएगा तो आप इसका देखिए यहाँ पे sine x plus sine square x का मान दिया क्या है एक, तो सीधे आप जब इसका मान एक दिया है तो इसके बराबर ये है तो इस, इसका मान भी हो जाएगा एक, क्या हो जाएगा इसका आंसर एक। आप समझ गए। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में कौन सा कॉसेक साठ के बराबर है? तो ये तो आप सभी बच्चे जानते हैं जो कॉसेक साठ का मान क्या होता है, तो कॉसेक साठ का मान सेक तीस के बराबर होता है। क्या होता है? सेक तीस के बराबर होता है। तो अगर आप समझ गए हो तो ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आप इसको एक बार दो बार देख लीजिए और बना लीजिए। और आगे इस पचास और क्वेश्चन मैं बहुत अच्छे अच्छे डालने वाला हूँ, मैं तो सभी सब्जेक्ट का डालने वाला हूँ, तो आप लोग इसको पढ़िए और थोड़ा एग्जाम आप लोग का अच्छा से सफल हो।